सो यस गाइस, तो यहाँ पे कोडी रोड्स के ऊपर ब्रॉक लेसनर ने काफ़ी बुरा वाला अटैक किया मंडे नाइट रॉ में। तो क्या होता है, कोडी रोड्स एरिना में एंटर करते हैं और वो बैक स्टेज से जा रहे होते हैं, तभी यहाँ पे suddenly Brock Lesnar Cody Rhodes के ऊपर अटैक करने लग जाते हैं। एंड यहाँ पे ब्रॉक लेसनर कोडी रोड्स के हैंड को काफ़ी ज़्यादा ही टारगेट करते हैं, जिसकी वजह से कोडी रोड्स का हैंड इंजर्ड हो जाता है। एंड कुछ टाइम बाद ब्रॉक लेसनर रिंग में आते हैं और रिंग में आके ब्रॉक लेसनर कहते हैं कि मैंने कोडी रोड्स को बुरी तरीके से तोड़ फोड़ दिया है और वो मेरे साथ मैच कंप्लीट नहीं कर पाएगा नाइट ऑफ चैंपियंस में। तो ब्रॉक लेसनर कहते हैं मुझे कोई न्यू अपोनेंट चाहिए, मैं ओपन चैलेंज करता हूं कि कौन मेरे साथ मैच करेगा नाइट ऑफ चैंपियंस में। तो हमें फिर से हमें कोडी रोड्स देखने को मिलते हैं एंड हमें कोडी रोड्स का हैंड इंजर्ड देखने को मिलता है। कोडी रोड्स के साथ ऑफिशियल्स भी होते हैं। ऑफिशियल्स कहते हैं कि तुम ब्रॉक के सामने मत जाओ, तुम कुछ नहीं कर पाओगे, वो तुम्हें तोड़ फोड़ देगा, तुम्हारा हाथ इंजर्ड है। फिर भी कोडी रोड्स ऑफिशियल्स की बात नहीं मानते हैं, ब्रॉक लेसनर के सामने जाके खड़े होते हैं रिंग में। एंड हमें ब्रॉक लेसनर किमुरा लॉक लगा देते हैं कोडी रोड्स को। एंड हमें कोडी रोड्स हमें काफ़ी ज़्यादा पेन में देखने को मिलते हैं। भाई कोडी रोड्स को नहीं जाना चाहिए था ब्रॉक लेसनर के सामने। एंड आपको ये ब्रॉक का अटैक कैसा लगा कोडी के ऊपर कमेंट करके बता देना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो please don't forget to like this video and subscribe our channel. Thanks for watching this video.